हलो फ्रेंड में वो सिवानी मिस्टर स्वागत है आप सबी का डिजाइन पूर में आज मैं आप लोग को बैक ब्लाउट डिजाइन बताऊंगी ब्लाउच की लंबाई मैंने देखे 14 इंच रखी है सोल्डर की चोड़ाई 6 इंच है अर्मोल की लंबाई 6 इंच है ब्लाउच का साइज अपने एक लाउटिंग रखिएगा गले की तीन इंच की चोड़ाई पे मार्क करेंगे आप धाई इंच भी चोड़ाई रख सकते हैं नीचे के साइट भी तीन इंच की चौड़ाई पर मार्क करेंगे और बिल्कुल बराबर में दोनों मार्क को एक लाइन में ड्रॉ कर देते हैं तो मैंने लाइन ड्रॉ कर दिया अब गली की लंबाई लेंगे तो मैं गले की लंबाई साड़े 10 रख रहे हूं अपने कॉर्डिंग लंबाई ले सकते हैं यहां से बराबर में एक लाइन ड्रॉ कर दिया है वन इंच का कॉर्णर से मार्किंग करेंगे गले की गोलाई देने के लिए गोलाई में मार्क कर देंगे तो ये गले की गोलाई दे दिया, देखे, मार्किंग की उपर से गले को कट कर दिये हैं, अब बलाउस का कपड़ा ले लेते हैं और इसके भी गले की सेम कटिंग कर देंगे, तो ये देखी, गला मैंने दोनों कपड़ों का कट केर दिया है, बराबर में फैला दिये हैं, एक स design round-nick का बिल्कुल बराबर में आ जाएगा तो मैंने देखिए kut लगा दिया है गले पे अब पलट कर सीधा कर देते हैं गले को ये देखिए सीधा होच चुका एक सिलाई लगा कि इसकी finishing की stitching करेंगे तो गला बिल्कुल बराबर round-nick में आ जाएगा तो देखे मैंने ये गले की finishing की stitching पुरा कर दिया है अब blouse की all round stitching करेंगे side से इसको पुरा stitch करेंगे अस्तर कपड़े को मिलाते हुए तो आप देख लीजिए मैं कैसे मिलाते stitching कर रहे हुँ side से इसके इसी तरीके से आप भी दोनों कपड़ों को बराबर करते हैं पुरा side से stitch कर लीजिएगा तो जैसे मैं कर रहे हुए वीडियो में आपको समझ में आ रहे हुए कि दोनों कपड़ों को देखे मैं बराबर में stitch कर दिया है अब नीचे के side से जो को ट्रक्स की stitching होती है उसको माप लेते हैं stitch कर दीजिएगा देख लीजिए मैं कैसे कर रहे हुए ऐसे दोनों साइट से कर दियेगा यह देख लीजिए आपको समझ में आ रहा होगा मैं कैसे stitch कर रहे हुए यह दोनों साइट से मैंने आपको अच्छे से स्टिच करके दिखा दिया है नीचे के साइट से देखिए ट्रक स्टिच हो चुका है फैब्रिक जॉइंड कर दिये हैं और इसको डबल फोल्ड करेंगे फैब्रिक को ब्लाउज के साथ में जॉइंड करेंगी इस पट्टी को और एक करनी है तो ब्लाउज साइट करते हैं और आपको डिजाइन दिखाएंगे तो कुछ फैब्रिक मैंने स्क्वैर में कट किया जिसकी चौडाई मैंने 2.3 इंच रखी है अब इसको क्रॉस में देखिए फोर पार्ट में फोल्ड कर देंगे इस तरीके से और नीचे के साइट स सिलाइ लगा देंगे ते दिखिए फोर पार्ट में स्टुच होचुका है इसको मैंने कट करके अलग-अलग कर दिया और डिजाइन मैंने ये बना रखी थी इसको साइट करेंगे और ब्लाॉस ले लेया से ब्लाउस के रखेंगे डिजाइन को और आपको समझ में आ रही होगी मैं कैसे गले पे रख रही हूं गले के नीचे के साइट से रखना है उपर के साइट से सिलाई लगाते हैं स्टीचिंग करनी है तो मैंने देख लीचे पूरे गले पे डिजाइन को बराबर करते हैं पूरा इस्टीच कर दिया है आपको समझ में आ गई होगी अब हमें नीचे के साइट से डिजाइन करना है तो यहां से मार्क कर लेते हैं तो आप देखिए मैंने एक साइट से मार्क कर दिया है दूसरे साइट से इस तरीके से फोल्ड करके प्रेस करेंगी तो मार्किंग आ जाएगी तो मैंने प्रेस कर दिया है, मार्किंग आच चुकी, ये मार्क को डार्क कर दिये हैं, अब इस पे डिजाइन करनी है, ब्लाव साइड करेंगे और डिजाइन बनाने के लिए पट्टी ले ली है, इस पट्टी की चोड़ाई मैंने 1.7 इंच रख है, दोनों साइड से फेब्र को थोड़ा थोड़ा फोल्ड करेंगे, बरावर में बीच में फोल्ड करते हैं, एक सिलाई लगा के पट्टी की स्टीचिंग कर लेते हैं, तो आपको समझ में आ रही होगी, मैंने ये पट्टी कैसे स्टीच कर रही हूं, इस तरीके से कर दीजिएगा, तो ये देख लीज इसे में पट्टी स्टीच हो चुकी है, अब डिजाइन बनाना इस से, तो डिजाइन बनाने के लिए इसको कट करना है, तो मैं आपको मेजर्मेंट बता देती हूं, तो मैं इसको 1.5 इंच, 1.5 इंच की लंबाई पे कट करूंगी, तो मैंने मापले लिया, मापले के करके पुरा अलग अलग कर दिया है, इसको साइड करेंगे पटी को, ब्लाउस ले लेते हैं, तो मैंने ये ब्लाउस ले लिया है, ब्लाउस के जैसे मार्किंग किया है, मैंने देखी उसी जगह से इसको डबल फोल्ड करके लुप्स बनाते हैं, रखते हैं तो आप देख ल कोड़ाई का बीच में देखे मैं गैपिंग भी रख रही हूं कि देख लीचिए मैंने कंप्लीटली थोड़ा सा बाकी पुरा लगा की स्टिच कर दिया है लूपस को अब इसके हमें ब्लाउस को लैस से डेकोरेट करना है तो ब्लैस ले लिए पहले गले पे बराबर में रख उस पे भी लैस की स्टिचिंग करेंगे तो देखे मैंने लैस ले लिया है लैस को बराबर करते हैं यहां से भी जैसे लूपस को स्टिच किया उसी जगह से लाई लगाते हैं लैस को भी स्टिच कर लेते हैं तो यह लैस दोनों साइड से स्टिच हो चुकी देखे ऊपर के स स्काइर में इसकी जो गोल्डेन कलर का फैबरी के इसकी लंबाई चोड़ाई मैंने तीन इंच रख किया जो रेड कलर का उसकी मैंने टू पॉइंट सेवन इंच रख किया लंबाई चोड़ाई ति मैंने देखिए जो गोल्डेन कलर का इसको मैंने क्रॉस में इस तरीके से फ फ्लावर को dots देखे मैंने इसको पल्ट कर सीधा कर दिया जो दोनों color carbon red color color fill शूच करेंगे इसको बी इसमें प्लक्षास में old करेंगे और देखे गले है दूसरा भी मैंने देख है बना ही लिया है तो यह दोनों कम्प्लीट है अब इन दोनों डूर्यों को बराबर करेंगे अच्छे से और 20 से कट करके दोरी को अलग-अलग कर लेते हैं दो पार्ट में कर देंगे दोरी को अब इस डोरी से हमें बलाउज को डेकोरेट करें दूसरे साइट से भी ऐसे डाल दीज़ेगा डोरी को तो मैंने दीखिए दोनु tai साइट से आपको डोरी कैसे डाल के दिखा है यसे डाल दीजेगा अब इसको अच्छे से मेंट से बाहए बेंगे भी इस से और यहां से हम बैज को थुड़रेट कर लेते डेट रेकुरेशन के लिए मैं यहां से कोई सो बटन लगा देती हूं तो मेरा यह ब्लाउस देखे बिलकुल कम्प्लीट है बहुत ही सिंपल सी डीजाइन थी अगर आपको मेरी यह डीजाइन अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक से कमेंट कर न भूलेगा चनल को कर दीजेगा वेल आइकन को प्रेस कर दीजेगा में लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए मिलते नए वीडियो में ने डीजाइन साथ जो ऐसा ही सिंपल और ब्यूटिफूल हो थैंक्स पूर ओचिंग बाइबाई